ksha 7 हिंदी दीक्षा। बहता पानी निर्मला। मुझे बचपन से नक्शे देखने का शौक़ है। आप समझे कि समझेंगे कि कुछ कि कुछ भूगोल विज्ञान की तरह प्रवृत्ति नहीं होगी नहीं, सो बात नहीं। असल बात यह है कि नक्शों के सहारे दूर दुनिया की सैर का मज़ा लिया जा सकता है। यूँ तो वास्तविक जीवन में भी काफ़ी घूमा भटका हूँ, पर उससे कभी तृप्ति नहीं हुई। हमेशा मन में यही रहा कि कहीं और चले, कोई नई नई जगह देखें। यात्रा करने के कई तरीके हैं। एक तो यह कि आप सोच विचार कर निश्चय कर लें कि कहाँ जाना है, कब जाना है, कहाँ कहाँ घूमना है, कितना खर्च होगा, फिर उसी के अनुसार छुट्टी लीजिए, टिकट करवाइए, सीट या बर्थ बुक कीजिए, होटल डाक बंगले को सूचना देकर रिजर्व कराइए या भावी अतिथियों को खबर दीजिए और तब चल पड़िए। बल्कि तरीका तो यह यही एक है, क्योंकि यह व्यवस्थित तरीका है और इसमें मज़ा बिल्कुल नहीं है। यह भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि बहुत से लोग ऐसी यात्रा करते हैं और बड़े उत्साह से भरे वापस आते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप इरादा तो कीजिए कहीं जाने का, छुट्टी भी लीजिए, इरादा और पूरी योजना भी चाहे घोषित कर दीजिए कि आप बड़े दिनों की छुट्टियां में बम्बई जा रहे हैं। लोगों को ईर्ष्या से कहते कहने दीजिए कि अमुक बम्बई का सीजन देखने जा रहा है, मगर चुपके से पैक कर लीजिए ज़बरदस्त गर्म कपड़े और जा निकलिए बर्फ़ से ढके श्रीनगर में। अंग्रेजी में कहावत है कि एक कील की वजह से राज्य खो जाता है, वह यूँ कि कील की वजह से नाल, नाल की वजह से घोड़ा, घोड़े के कारण लड़ाई और लड़ाई के कारण राज्य से हाथ धोना पड़ता है। हमारे पास छीनने को राज्य तो ना था नहीं, पर एक दांत मांजने के ब्रश और मोटर की एक मामूली सी डिबरी के लिए हम कैसी मुसीबत में पड़े यह हम ही जानते हैं। सोनारी एक छोटा सा गांव है, अहोम राजाओं की पुरानी राजधानी शिवसागर से कोई अठारह मील दूर। बरसात के दिन थे, रास्ता खराब। एक दिन सवेरे घूमने निकला तो देखा कि नदी बढ़कर सड़क के बराबर आ गई है। मैं शिवसागर से तीन चार मील पर था। सोचा कि एक नया दांत ब्रश ले लूँ क्योंकि पुराना घिस चला था, और मोटर की भी एक डिबरी ठीक करवा कर ही लौटूं। उसके चूड़ी घिस जाने से थोड़ा थोड़ा तेल चूता रहता था। वैसे कोई बहुत ज़रूरी काम नहीं था। खैर, इसमें कोई दो घंटे लग गए। खाना खाने में एक घंटा और तीन घंटे बाद वापस लौटने लगे तो देखा सड़क पर पानी फैल गया है। पानी बड़े ज़ोर से एक तरफ से दूसरी तरफ बह रहा था, क्योंकि सड़क के किनारे सड़क के एक तरफ नदी थी, दूसरी तरफ नीची सतह के धान धान के खेत जिनकी ओर पानी बढ़ रहा था। पानी के धक्के से सड़क कई जगह टूट गई थी। मैं फिर भी बढ़ता गया क्योंकि आखिर पीछे भी तो पानी ही था।
पर थोड़ी ही देर बाद पानी कुछ और गहरा हो गया और उसके धक्कों से मोटर भी सड़क पर से हटकर किनारे की ओर जाने लगी। आगे कहीं कुछ दिखता नहीं था क्योंकि सड़क की सतह शायद दो तीन मील आगे तक बहुत नीची ही थी। सड़क के दोनों ओर जो पेड़ थे उनसे कईयों कईयों पर सांप लटक रहे थे क्योंकि बाढ़ से बचने के लिए वे पहले सड़क पर आते थे और फिर पेड़ों पर चढ़ जाते हैं, चढ़ जाते थे। मैंने लौटने का ही निश्चय किया, पर सड़क दिखती तो थी नहीं। अंदाज से ही मैं बीच के पक्के हिस्से पर गाड़ी चला रहा था। मोड़ने के लिए उसे पटरी से उतारना पड़ेगा और इधर उधर सड़क है भी कि नहीं यह भरोसा। और मैं एक जगह देख भी चुका था कि आंखों के सामने ही कैसे समूचा ट्रक दलदल में धंसकर गायब हो जाता है। इसलिए मोटर को बिना घुमाए उल्टे गियर में ही कोई ढाई मील तक लाया। यहाँ सड़क कुछ ऊंची थी, उस पर गाड़ी घुमाकर शिव सागर पहुंचा। शिव सागर से सोनारी को एक दूसरी सड़क भी जाती थी, चाय बागानों से होकर। यह अच्छी सड़क थी, पर इसके बीच एक नदी पड़ती थी जिसे नाव से पार करना होता था। मैंने सोचा कि इसी रास्ते चलें, क्योंकि सामान तो सब सोनारी में था। मैं डाक बंगले से कुछ घंटों के लिए ही तो निकला था। शिव सागर से एक तो मोटर की ढिबरी कसवानी थी और दूसरे दांत ब्रश और कुछ तेल साबुन लेना था, बस। वह भी लौटने की जल्दी के कारण नहीं लिया था। इस सड़क से नदी तक तो पहुंच गए। नदी में नाव पर गाड़ी ला, लाद भी ली और पार भी चले गए। यहाँ भी नदी में बड़ी बाढ़ आई बाढ़ आई थी और बहते हुए टूटे छप्पर बता रहे थे कि नदी किसी गांव को लीलती हुई आई है। एक भैंस भी बहती आई और पेड़ पौधों की तो गिनती क्या। उस पार नदी का कंगारा ऊंचा था, मोटर के लिए उतारा बन गया था, लेकिन नाव से किनारे तक जो तख्ते डाले गए थे वे ठीक नहीं लगे थे। मोटर नीचे गिरी, आधी पानी में आधी किनारे पर। मैं ज़ोर से ब्रेक दबाए बैठा था, पर ऐसे अधिक देर तक तो नहीं चल सकता था। खैर, आधे घंटा उस स्वर्ग नसैनी पर बैठे बैठे असमिया, हिंदी और बंगला की खिचड़ी में लोगों को बताता रहा कि क्या करें। तब मोटर ऊपर चढ़ाई जा सकी। थोड़ा आगे ही ऊंची जगह गांव था, पर मोटर रोक कर चाय की तलाश की। यहीं सोनारी से आए दो साइकिल सवारों से मालूम हुआ कि वे कंधे तक पानी में से निकल कर आए हैं। साइकिल कंधों पर उठाकर और मोटर तो कदापि नहीं जा सकती। इस तरह इधर भी निराशा थी। पानी अभी बढ़ रहा था। यह गांव ऊंची जगह पर था, पर यहाँ कैद हो जाना तो मैं नहीं चाहता था, इसलिए फिर नाव पर मोटर चढ़ाकर उसी रास्ते नदी पार की। सबने मना किया, पर मेरे सर पर भूत सवार था और हठधर्मी का अपना अनूठा रस होता है। रात शिवसागर पहुँचे। एक सज्जन ने ठहरने की ठहरने को जगह दी। भोजन बिस्तर का प्रबंध भी हो गया, पर मन ही मन अपने को कोसा कि ना नया ब्रश दांत ब्रश लेने के लिए सोनारी निकले होते, ना यह मुसीबत होती, क्योंकि इसकी ऐसी तत्कालिक ज़रूरत तो थी नहीं, ना मोटर की ढिबरी का मामला ही इतना ज़रूरी था। लेकिन अब उपाय क्या था। इस तरह बारह दिन और काटने पड़े, क्योंकि सोनारी के सब रास्ते बंद थे। लौट कर देखा सोनारी के डाक बंगले में भी पानी भर गया था। कपड़े सब सील कर सड़ रहे थे, किताबें तो गल ही गई थी, बचा था तो केवल स्नान घर में ऊंचे ताक पर रखा हुआ साबुन का डब्बा और दांतों का ब्रश।
नक्शे में अब भी देखता हूँ। वास्तव में जितनी यात्राएं स्थूल पैरों से करता हूँ उससे ज़्यादा कल्पना के चरणों से करता हूँ। लोग कहते हैं कि मैंने अपने जीवन का कुछ नहीं बनाया, मगर मैं बहुत प्रसन्न हूँ और किसी से ईर्ष्या नहीं करता। आप भी अगर इतने खुश हो तो ठीक, तो शायद आप पहले से मेरा नुस्खा जानते हैं, नहीं तो मेरी आपको सलाह है जनाब, अपना बोरिया बिस्तर समेटिए और ज़रा चलते फिरते नजर आइए। यह आपका अपमान नहीं है, एक जीवन दर्शन का निचोड़ है। रमता राम, इसीलिए कहते हैं कि जो रमता नहीं वह राम नहीं, टिकना तो मौत है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का जन्म 7 मार्च सन 1911 ईस्वी को कुशीनगर जनपद में हुआ था। आपको हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद के जनक के रूप में ख्याति प्राप्त है। बावरा अहेरी, आंगन के पार द्वार, कितनी नावों में कितनी बार, शेखरा शेखर एक जीवनी इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इनका निबंध 4 अप्रैल सन उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को हुआ। इनका निधन 4 अप्रैल सन उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को हुआ। और ये है इस पाठ के शब्दार्थ: तृप्ति, अमुक, ढिबरी, कगारा, टीला, हठधर्मी, तत्कालिक।
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?